नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके और हमारे YouTube channel Winners Education Point पर। आप हमें Facebook पर, Youtube पर, Instagram पर, Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और Telegram पर आप हमारे चैनल से जुड़कर ऐसी उपयोगी वीडियो समय समय पर प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर Instamojo के लिंक से आप हमारे मुख्य परीक्षा के नोट्स, प्रारंभिक परीक्षा की fifty F L T test series, Madhya Pradesh current affairs की विशेष पीडीएफ, अमूल्य सार संग्रह की विशेष पीडीएफ, यूनिट नाइन एवं यूनिट टेन की पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही उपयोगी है। हमारे जो नोट्स हैं वह टॉपर्स के द्वारा बनाए गए हैं, टू डी पॉइंट नोट्स हैं और हम अपने चैनल के द्वारा प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा, इंटरव्यू एवं साथ ही साथ अन्य कॉम्पिटिशन एग्जाम को एग्जामों की भी तैयारी करवाते हैं। तो आपसे निवेदन करते हैं, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सर्वप्रथम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज का जो हमारा वीडियो हमने लोक प्रशासन से संबंधित बनाया है, जिसमें हम मेंस की तैयारी करवाएंगे, थ्री मार्कर एवं प्रमुख प्रश्नों को आपके मध्य रखेंगे। चलिए चलते हैं आज के हमारे वीडियो पर, और आज का जो हमारा वीडियो है आपके सभी कॉम्पिटिशन एग्जामों के लिए भी उपयोगी है। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, लोक प्रशासन के आधुनिक दृष्टिकोण को समझाइए। यह दृष्टिकोण परिस्थिति पर आधारित है। लोक प्रशासन का जो आधुनिक दृष्टिकोण है वह परिस्थिति पर आधारित है, जिसमें लोक प्रशासन का क्षेत्र परिवर्तित होता रहता है। इसका क्षेत्र थ्री ई से संबंधित है। थ्री ई के बारे में जानेंगे। पहला ई इकोनॉमी, इकोनॉमी से तात्पर्य है अर्थव्यवस्था। दूसरा ई है इफेक्टिवनेस, इफेक्टिवनेस से तात्पर्य है प्रभावशीलता। और तीसरा ई है एफिशिएंसी, एफिशिएंसी से तात्पर्य है दक्षता। इस प्रकार से थ्री इकोनॉमी, इफेक्टिवनेस, एफिशिएंसी अर्थात अर्थव्यवस्था, प्रभावशीलता एवं दक्षता, तो यह क्षेत्र थ्री ई से थ्री ई से संबंधित है। इसके बाद का जो हमारा प्रश्न है, विकसित देशों में लोक प्रशासन की भूमिका को समझाइए। एक विकसित देश होते हैं और एक विकासशील देश होते हैं। यदि पूछा जाए भारत कौन सा देश है, तो हमारा भारत जो है वह विकासशील देश है और अमेरिका आदि विकसित देशों के अंतर्गत आते हैं। तो विकसित देशों में लोक प्रशासन की भूमिका पर हम चर्चा करेंगे। तो विकसित समाजों में लोक प्रशासन की निम्न विशेषताएं हैं। सर्वप्रथम तो इनमें होता है विकेंद्रीकृत प्रशासन, दूसरा होता है राष्ट्रीय कानूनों के प्रति प्रतिबद्धता, तीसरा होता है पारदर्शिता और चौथा होता है पेशेवर नौकरशाही, पांचवा जन सहभागिता युक्त प्रशासन। इस प्रकार से विकसित समाजों में लोक प्रशासन की पांच विशेषताएं होती हैं। पहली तो होती है विकेंद्रीकृत प्रशासन, दूसरी होती है राष्ट्रीय कानूनों के प्रति प्रतिबद्धता, तीसरी पारदर्शिता, चौथी पेशेवर नौकरशाही, पांचवा जन सहभागिता युक्त प्रशासन। विकसित देशों में वहाँ की परिस्थितियों के अनुसार, जिसमें साइबर क्राइम, प्रदूषण आदि वहाँ की चुनौतियों के अनुसार नवीन लोक प्रशासन का जन्म हुआ। उदाहरण है पश्चिमी देशों का प्रशासन। पश्चिमी देशों से तात्पर्य अमेरिका आदि देशों से है। विकसित देशों में वहाँ की परिस्थितियों के अनुसार, जिसमें साइबर क्राइम, प्रदूषण आदि वहाँ की चुनौतियों के अनुसार नवीन लोक प्रशासन का जन्म हुआ। उदाहरण के तौर पर पश्चिमी देशों का प्रशासन के बारे में जानते हैं।
विकासशील देशों में लोक प्रशासन की भूमिका बताएं। यह इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो कि आ सकता है क्योंकि भारत एक विकासशील देश है। तो विकासशील देशों में लोक प्रशासन की भूमिका पर हम चर्चा करते हैं। लोक प्रशासन पर स्थानीय परिस्थितियों जैसे कि सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक, सांस्कृतिक परिस्थितियों का प्रभाव पड़ता है। विकासशील देशों में गरीबी, भुखमरी, बेरोजगारी जैसी समस्याएं रहती हैं जिनके समाधान हेतु इसका विकास हुआ है। इस पर हम चर्चा करते हैं। विकासशील समाज की विशेषताओं के बारे में यदि हम चर्चा करते हैं तो मात्रात्मक प्रशासन, असंतुलित राजनीति विकास, राजनीति का कम सशक्त होना, नीति क्रियान्वयन की अधिक भूमिका। उदाहरण है भारत देश। विकासशील समाज की विशेषताओं पर हमने चर्चा की, जिसमें पहला है मात्रात्मक प्रशासन, दूसरा है असंतुलित राजनीति विकास, तीसरा है राजनीति का कम सशक्त होना, चौथा नीति क्रियान्वयन की अधिक भूमिका। इसमें जो समस्याएं होती हैं विकासशील देशों में लोक प्रशासन की जो समस्याएं होती हैं उनमें प्रथम तो है लाल फीताशाही, दूसरी है उत्तरदायित्व की कमी होती है, तीसरा रूढ़िवादिता और चौथी है औपनिवेशिक शैली। इस प्रकार से यह विकासशील देशों में लोक प्रशासन की समस्याओं के अंतर्गत आती है। लाल फीताशाही, उत्तरदायित्व की कमी, रूढ़िवादिता, औपनिवेशिक शैली। और भूमिका के बारे में चर्चा करते हैं तो पर्यावरण संरक्षण में, समावेशी विकास में, लोकतंत्र की स्थापना में, नीति निर्माण में प्रमुख रूप से भूमिका होती है लोक प्रशासन में। इसके बाद का जो हमारा प्रश्न है, लोक प्रशासन के पिता किसे कहा जाता है, भी प्रश्न आ सकता है। लोक प्रशासन के पिता वुडरो विल्सन को लोक प्रशासन के पिता के रूप में जाना जाता है। लोक प्रशासन का विकास कितने चरणों में हुआ, यह भी एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो कि पूछा जा सकता है। और आप हमारी इस वीडियो में यह भी देख सकते हैं कि किस प्रकार से आंसर राइटिंग की जाती है, कैसे कम शब्दों में व्यवस्थित आंसर लिखा जाता है। और आप हमें Telegram पर ज्वाइन करते हैं तो Telegram पर आप हमारी क्विज, महत्वपूर्ण प्रश्न, पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे नोट्स भी परचेस कर सकते हैं। एवं यदि अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो सर्वप्रथम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए चलते हैं आज के हमारे इंपॉर्टेंट प्रश्न पर। लोक प्रशासन का विकास कितने चरणों में हुआ, तो इसके बारे में जानते हैं। लोक प्रशासन का जो विकास है वह छह चरणों में हुआ, जिसमें फर्स्ट जो पहला पहला जो लोक प्रशासन का विकास का पहला चरण था तो पहला चरण अठारह सौ सतासी से 1926 तक रहा, जिसमें राजनीति प्रशासन का विभाजन काल के रूप में जाना जाता है। पहले चरण को राजनीति प्रशासन के विभाजन काल के रूप में जाना जाता है। पहला चरण अठारह सौ सतासी से 1926 के मध्य रहा। दूसरा जो चरण है वह 1927 से 1937 के मध्य रहा। प्रशासन के सिद्धांतों का स्वर्णकाल कहा जाता है द्वितीय चरण को। तृतीय चरण जो रहा है वह 1938 से 1947 के मध्य रहा। इसे चुनौतियों का काल भी कहा जाता है। लोक प्रशासन के विकास के चरण में इसे चुनौतियों का काल भी कहा जाता है। चौथा जो चरण रहा है वह 1948 से 1970 तक रहा है, जिसे अस्तित्व के संकट का काल भी कहा जाता है। और पांचवा जो चरण रहा है वह 1971 से 1990 तक रहा है, जो मूल्य उन्मुक्ता मूल्य उन्मुक्तता का काल रहा है। और जो छठवां चरण है वह बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे से अभी वर्तमान समय तक है, वर्तमान प्रवृत्तियों लोक प्रशासन का काल कहा जाता है। तो एक बार इनको हम पुनः देखते हैं ताकि हमें अच्छे से याद रहे। पहला चरण अठारह सौ सतासी से 1926 राजनीति प्रशासन का विभाजन काल। दूसरा चरण जो है वह उन्नीस सौ सत्ताईस से उन्नीस सौ सैंतीस प्रशासन के सिद्धांतों का स्वर्ण काल कहा जाता है जिसे। तीसरा चरण जो है वह उन्नीस सौ अड़तीस से उन्नीस सौ सैंतालीस तक चुनौतियों का काल रहा है। चौथा चरण जो है उन्नीस सौ अड़तालीस से उन्नीस सौ सत्तर तक अस्तित्व के संकट का काल रहा है। पांचवा चरण जो है वह उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ नब्बे तक मूल्य उन्मुक्तता का काल रहा है। और छठवां चरण जो है वह उन्नीस सौ इक्यानवे से आज तक वर्तमान प्रवृत्तियों लोक प्रशासन का काल रहा है। पहले चरण के बारे में हम इनके डिस्क्रिप्शन में देखते हैं। महत्वपूर्ण जो है फर्स्ट काल है, एक स्वतंत्र शैक्षिक विषय के रूप में लोक प्रशासन का जन्म हुआ। इसका जन्म यूएसए में हुआ था। यदि प्रश्न पूछा जा सकता है कि लोक प्रशासन का जन्म कहाँ हुआ था, तो लोक प्रशासन का जन्म यूएसए में हुआ था। एक स्वतंत्र शैक्षिक विषय के रूप में लोक प्रशासन का जन्म यूएसए में हुआ था, जिसमें जिसके स्रोत हैं, पहला तो है पॉलिटिक्स एंड एडमिनिस्ट्रेशन और दूसरा है द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, जो कि इसके स्रोत हैं। इस काल में राजनीति और प्रशासन के मध्य भेद किया गया है। वुडरो विल्सन के अनुसार प्रशासन राजनीति के वास्तविक कार्यक्षेत्र से बाहर है। यदि प्रशासन को देखा जाए तो राजनीति के वास्तविक कार्यक्षेत्र से बाहर है, यह वुडरो विल्सन का कथन है। और जो पहला चरण था, एक स्वतंत्र शैक्षिक विषय के रूप में लोक प्रशासन का जन्म यूएसए में हुआ। इसके स्रोत हैं politics and administration and the study of administration. इस काल में राजनीति प्रशासन के मध्य भेद किया गया। द्वितीय चरण, जो कि प्रशासन के सिद्धांतों का स्वर्णकाल भी कहा जाता है, यह काल लोक प्रशासन के सिद्धांतों का स्वर्ण युग माना जाता है। इसका स्रोत है डब्ल्यू एफ विलोबी की पुस्तक प्रिंसिपल्स ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। लोक प्रशासन में अनेक सिद्धांत होते हैं जिनकी क्रियान्वित करके लोक प्रशासन में सुधार किया जा सकता है। प्रमुख सिद्धांत है हेनरी फेयोल के चौदह नियम, लूथर गुलिक के दस नियम, post decor theory, post decor theory के द्वारा भी यह जानकारी मिली है। तीसरा जो चरण है, यह काल लोक प्रशासन के विकास में आलोचनाओं और चुनौतियों का रहा है। इसमें प्रशासन की तथाकथित सिद्धांतों को चुनौती दी जाने लगी और नए सिद्धांतों का प्रतिपादन हुआ, जो कि मानव संबंध सिद्धांत हैं। इस काल में यह भी माना गया कि लोक प्रशासन विज्ञान नहीं है। यदि प्रश्न पूछा जाए कि तीसरे काल की मुख्य बात क्या है, तो तीसरे काल की मुख्य बात मानव संबंध सिद्धांत है और इसे चुनौतियों का काल कहा जाता है। उसकी मुख्य बात यह है कि लोक प्रशासन विज्ञान नहीं है, इस काल में यह माना गया है तीसरे काल में। चौथा जो चरण है, पहचान की संकट का काल। चौथे चरण में तो पहचान ही संकट बन गई। इस काल में लोक प्रशासन कोई स्वतंत्र विषय है था नहीं, इस पर भी वाद विवाद होने लगा कि लोक प्रशासन में कोई स्वतंत्र विषय है, था या नहीं, इस पर विवाद विवाद होने लगा। इस समय लोक प्रशासन विषय की अस्तित्व की रक्षा के लिए कुछ उपाय किए गए। पहला तो लोक प्रशासन विषय को दूसरे नियमों के साथ संबंध जोड़ना, दूसरा स्थान विशेष के अनुसार लोक प्रशासन में परिवर्तन, तीसरा नवीनतम लोक प्रशासन उदाहरण जैसे अमेरिका व अन्य विकसित देशों के लिए नवीनतम लोक प्रशासन लागू किया गया। पांचवा जो काल है वह मूल्य उन्मुक्तता का काल है। नवीन लोक प्रशासन अस्तित्व में आया। इसने वुडरो विल्सन की राजनीति प्रशासन के द्वैत भाव की संकल्पना को खारिज कर दिया गया। इस काल तक नवीन लोक प्रबंधन की संकल्पना आई। छठवां जो काल है, इसके अनुसार इस काल में लोक प्रशासन विषय की सर्वांगीण उन्नति हुई। लोक प्रशासन का अंतर्विषयक दृष्टिकोण उभर कर सामने आया। इस काल में लोक प्रशासन विषय में निजी कंपनियों के कार्यों को शामिल किया गया। सरकारी के साथ साथ सार्वजनिक कार्यों के प्रशासन को भी लोक प्रशासन माना गया है। सी एस आर का उदय हुआ, पीपीपी मॉडल का विकास हुआ, थ्री ई एफिशिएंसी, इकोनॉमी एवं इफेक्टिवनेस का पर भी बल दिया गया। इस प्रकार से आज की इस वीडियो में हमने लोक प्रशासन से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जाना। इनका हम एक बार रिवीजन कर लेते हैं ताकि आपके लंबे समय तक याद रहें। लोक प्रशासन की आधुनिक दृष्टिकोण परिस्थिति पर आधारित है। इसमें लोक प्रशासन का क्षेत्र परिवर्तित होता रहता है। थ्री ई महत्वपूर्ण है, इकोनॉमी अर्थात अर्थव्यवस्था, इफेक्टिवनेस प्रभावशीलता, एफिशिएंसी अर्थात दक्षता। विकसित देशों में लोक प्रशासन की विशेषताएं विकेंद्रीकृत प्रशासन, राष्ट्रीय कानूनों के प्रति प्रतिबद्धता, पारदर्शिता, पेशेवर नौकरशाही, जन सहभाग जन सहभागिता युक्त प्रशासन। विकासशील देशों में लोक प्रशासन की भूमिका लोक प्रशासन पर स्थानीय परिस्थितियों जैसे सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक, सांस्कृतिक परिस्थितियों का प्रभाव पड़ता है। विकासशील देशों में गरीबी, भुखमरी, बेरोजगारी जैसी समस्याएं रहती हैं, जिनके समाधान हेतु इसका विकास हुआ है। विकासशील समाज की विशेषता है मात्रात्मक प्रशासन, असंतुलित राजनीति विकास, राजनीति कम सशक्त होना, नीति क्रियान्वयन की अधिक भूमिका। उदाहरण है भारत देश। समस्याएं हैं लाल फीताशाही, उत्तरदायित्व की कमी, रूढ़िवादिता, औपनिवेशिक शैली। भूमिका है पर्यावरण संरक्षण में, समावेशी विकास में, लोकतंत्र की स्थापना में, नीति निर्माण में। लोक प्रशासन के पिता वुडरो विल्सन को कहा जाता है। लोक प्रशासन का विकास छह चरणों में हुआ है, जिनके बारे में हम जान चुके हैं कि जो पहला चरण है अठारह सौ सतासी से उन्नीस सौ छब्बीस राजनीति प्रशासन का विभाजन काल। दूसरा जो चरण है उन्नीस सौ सत्ताईस से सैंतीस तक प्रशासन के सिद्धांतों का स्वर्ण काल, और तीसरा है उन्नीस सौ अड़तीस से उन्नीस सौ सैंतालीस तक चुनौतियों का काल, चौथा है उन्नीस सौ अड़तालीस से उन्नीस सौ अस्सी तक अस्तित्व के संकट का काल, पांचवा है उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ नब्बे तक मूल्योन्मुखता का काल, और छठवां है उन्नीस सौ इक्यानवे से आज तक वर्तमान प्रवृत्तियों लोक प्रशासन का काल।
फर्स्ट काल के बारे में हमने जाना कि स्वतंत्र शैक्षिक विषय के रूप में लोक प्रशासन का जन्म यूएसए में हुआ। स्रोत हैं इसके politics and administration in the study of administration. इस काल में राजनीति प्रशासन के मध्य भेद हुआ। वुडरो विल्सन के अनुसार प्रशासन राजनीति के वास्तविक कार्यक्षेत्र से बाहर है। दूसरा जो काल है प्रशासन के सिद्धांतों का स्वर्णकाल, यह काल लोक प्रशासन के सिद्धांतों का स्वर्णयुग भी माना जाता है। स्रोत है डब्ल्यू एफ फ्लोवी की पुस्तक प्रिंसिपल्स ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। लोक प्रशासन में अनेक सिद्धांत होते हैं जिनकी क्रियान्वित करके लोक प्रशासन में सुधार किया जा सकता है। प्रमुख सिद्धांत है हेनरी फेयोल के चौदह नियम, लूथर गुलिक के दस नियम। तीसरा काल है, यह काल लोक प्रशासन के विकास में आलोचना और चुनौतियों का रहा है। इसमें प्रशासन के तथाकथित सिद्धांतों को चुनौती दी जाने लगी और नए सिद्धांतों का प्रतिपादन हुआ था जो मानव से मानव संबंध सिद्धांत पर आधारित है। इस काल में यह भी माना गया है कि लोक प्रशासन विज्ञान नहीं है। चौथा जो काल था पहचान की संकट का काल, इस काल में लोक प्रशासन कोई स्वतंत्र विषय था है या नहीं, इस पर भी वाद विवाद होने लगा, पहचान पर ही संकट आ गया। इस समय लोक प्रशासन विषय की अस्तित्व की रक्षा के लिए कुछ उपाय किए गए हैं। पहला तो है लोक प्रशासन विषय को दूसरे नियमों के साथ संबंध जोड़ना, दूसरा स्थान विशेष के अनुसार लोक प्रशासन में परिवर्तन, तीसरा नवीनतम लोक प्रशासन उदाहरण अमेरिका व अन्य विकसित देशों के लिए, और पांचवा जो काल था वह मूल उन्मुक्तता का काल था, एवं छठवां काल, इस काल में प्रशासन विषय की सर्वांगीण उन्नति हेतु लोक प्रशासन का अंतर्विषयक दृष्टिकोण उभर कर सामने आया, जो कि छठवां वर्तमान अवस्था का काल है। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस वीडियो को देखने के लिए। हम आशा करते हैं आगे भी आप हमारे साथ ही कंटिन्यू रहेंगे और समय समय पर हम आपके माध्यम से उपयोगी वीडियो रखते रहेंगे, जिससे आप निरंतर तैयारी करते रहेंगे और कम समय में अपनी सफलता को प्राप्त कर लेंगे। और आपसे निवेदन करते हैं कि जल्दी जल्दी आप हमारे नोट्स भी परचेस करें ताकि आप अपनी सफलता को सुनिश्चित कर सकें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।